बागेश्वर जिले के रणकुंडी गांव में धनतेरस की रात हुए गैस सिलेंडर हादसे ने एक पूरे परिवार को तबाह कर दिया। आपको बता दें, इस घटना में अब तक चार लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि तीन अन्य लोगों की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है। मिली जानकारी के मुताबिक रणकुंडी गांव में एक परिवार नई स्कूटी खरीदने की खुशी मना रहा था। उसी दौरान पड़ोसी के नशे में धुत बेटे ने घर के अंदर से कुंडी लगाकर गैस सिलेंडर खोल दिया और फिर आग लगा दी। इस घटना में दोनों परिवारों के कुल 11 लोग झुलस गए थे। गंभीर रूप से झुलसे सात लोगों को हल्द्वानी, एम्स ऋषिकेश और देहरादून रेफर किया गया था। बता दें, इस दुखद घटना में इलाज के दौरान नारायण सिंह की पत्नी मुन्नी देवी, उनके बेटे जीवन और विनोद और घटना के आरोपी कुंदन नाथ की मां भगवती देवी की मौत हो गई थी। वहीं आग लगाने की घटना के मुख्य आरोपी कुंदन नाथ समेत तीन लोग अभी भी अस्पताल में जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। इस हादसे से पूरे गांव में शोक की लहर दौड़ गई। वहीं स्थानीय प्रशासन फिलहाल मामले की जांच कर रहा है।